Hi guys, welcome back. आप सभी का अपने चैनल पे बहुत ही ज़्यादा स्वागत है गाइस। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं iPhone XR के ऊपर iOS 17.1.1 नए अपडेट के latest hidden features, tricks and tips के बारे में, जिनके बारे में आप सभी को ज़रूर पता होना चाहिए। अगर आप iPhone XR use कर रहे हो तो ये वीडियो स्पेशली आप सभी के लिए होने वाली है। सो चलिए बिना किसी देरी से स्टार्ट करते हैं गाइस आज के इस यूज़फुल वीडियो को। तो सबसे पहले गाइस यहाँ पर आपकी आइज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए एप्पल ने एक बहुत ही बढ़िया यूज़फुल फीचर ऐड ऑन कर दिया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है और आपको अपने iPhone XR के ऊपर इस फीचर को ज़रूर यूज़ करना चाहिए ताकि आपकी आईसाइट कभी भी वीक ना हो। यहाँ पर आपको स्क्रीन डिस्टेंस देखने को मिलेगा। स्क्रीन डिस्टेंस को इनेबल करना है, ये फीचर कैसे काम करता है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो ये है स्क्रीन डिस्टेंस का फीचर आईफोन में भी टू क्लोज। अगर आप अपने डिवाइस को कुछ ज़्यादा ही नज़दीकी से यूज़ करोगे उस टाइम के ऊपर ये फीचर एक्टिवेट होता है। अगर आप एक स्क्रीन डिस्टेंस के ऊपर रिकमेंडेड हो जाएगा, आपका जो डिवाइस है वो आपको स्क्रीन डिस्टेंस रिकमेंडेड कर देगा कि आप अपने डिवाइस को एक आर्म की लेंथ के ऊपर यूज़ करें, तो उस कंडीशन में आपको कंटिन्यू का बटन शो करेगा, वरना आपको कंटिन्यू का बटन शो नहीं करेगा वो आप ऐसे ही स्टक रहोगे इस फीचर के ऊपर। इसलिए आपको यहाँ पर ध्यान में रखना कि अपने डिवाइस को अपनी आर्म की लेंथ के बराबर ही आपको यूज़ करना चाहिए। उसके बाद यहाँ पर आपके कीबोर्ड में काफ़ी ज़्यादा नए फीचर्स को ऐड ऑन करा गया है, जैसे कि जब आप यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करते हो यहाँ पर आपको एक बड़ा सा मैग्नीफायर देखने को मिल जाता है, जो कि आपकी मदद करता है कहीं पर आपको करेक्शन करनी है तो वहाँ पर इजीली आप अपने वर्ड को करेक्ट कर सकते हो। और साथ में आपका जो भी आप टाइपिंग करते हो अपने नोट्स की एप्लीकेशन में, तो यहाँ पर आपको मैजिक वर्ड्स यहाँ पर आपको ऑटोमेटिकली सजेस्ट कर देता है आपका जो डिवाइस है। कुछ इस तरीके से जैसे मैंने हिडन टाइप किया तो आपको यहाँ पर शेडो देखने को मिल जाएगी अगले वर्ड की जो आपने टाइप करना है। जैसे कि हिडन फीचर्स मैंने अभी पूरा टाइप नहीं किया है, बट फिर भी यहाँ पर मेरे को शेडो शो कर रहा है। तो ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहता है कि अगर आप टाइपिंग बहुत ही ज़्यादा यूज़ करते हो अपने अपने आईफोन्स के ऊपर तो आपके लिए हेल्प हो जाती है और भी ज़्यादा फास्ट टाइपिंग करने में अपने डिवाइसेस के ऊपर। और साथ में अगर आपने कोई भी पोर्ट्रेट मोड में फ़ोटोज़ को शूट किया है उसके फोकस को भी आप एडिट कर सकते हो। बस आपको यहाँ पर कैमरा को ओपन करना है और यहाँ पर आपको पोर्ट्रेट मोड के ऊपर टैप करके कोई भी एक पोर्ट्रेट मोड में फ़ोटो को शूट करना है और आप उसके फोकस को चेंज कर सकते हो। और साथ ही साथ यहाँ पर आपकी जो कैमरा की एप्लीकेशन है उसमें कुछ नए हिडन सेटिंग्स को ऐड ऑन करा गया है। बस आपको यहाँ पर कैमरा को ओपन करना है। यहाँ पर आपको लेवल का ऑप्शन देखने को मिलता है। लेवल को जब आप ऑन करोगे तो आपके हर एक कैमरा मोड में आपको लेवल का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। ये येलो या वाइट कलर की लाइन आपको शो करेगा, जो कि ये इंडिकेट करती है कि आप कितने लेवल के ऊपर हो, आपका जो कैमरा है वो सीधा है या टिल्ट पोजीशन के ऊपर है। कुछ इस तरीके की टिल्ट लाइन आपको शो करेगा जब आपका जो कैमरा है वो टिल्ट रहेगा। और साथ में रिकॉर्ड वीडियो के सेक्शन में आपको लॉक वाइट बैलेंस का एक नया ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि आपकी हेल्प करता है वाइट बैलेंस को यहाँ पर ऑप्टिमाइज़ रखने के लिए, लॉक करने के लिए, ताकि आपकी वीडियो जो है वो और भी बढ़िया यहाँ पर रिकॉर्ड हो आपकी कैमरा की एप्लीकेशन में से। तो गाइज़ अगर आप कैलकुलेटर को ज़्यादा यूज़ करते हो अपने डिवाइस में तो यहाँ पर आपने नोटिस किया होगा कि लास्ट का जो वर्ड है वो यहाँ से हम डिलीट नहीं कर सकते हैं। अगर आपसे गलती से कोई लास्ट में कुछ ऐसा वर्ड ऐड हो जाता है जो आपको नहीं टाइप करना था तो सारी की सारी कैलकुलेशन आपको पूरी कट करनी पड़ती है, वो लास्ट वर्ड यहाँ से डिलीट नहीं होता है। लास्ट वर्ड को डिलीट करने के लिए सिंपली आपको स्वाइप करना है। स्वाइप करते जाओगे तो आपके लास्ट वर्ड जो हैं वो यहाँ से रिमूव होते जाएंगे आपके कैलकुलेटर की एप्लीकेशन में। अब आपकी जो फ़ोटोज़ की एप्लीकेशन है वो भी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव हो चुकी है, स्मार्ट हो चुकी है। जैसे कि अगर आपके पास कोई एक फ़ोटो है, यहाँ पर आपको लॉन्ड्री की फ़ोटो देखने को मिलेगी। आइकॉन के ऊपर टैप करो और लुकअप के ऊपर टैप करो तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये कुछ लोगोज़ हैं, इनके बारे में डिटेल आपको बता देगा कि ये जो लोगो हैं किसके रिलेटेड हैं। जैसे कि ये कैट है, इसके बारे में अगर आपको ब्रीफ में पढ़ना है तो यहाँ पर लुकअप के ऊपर टैप करो, रिज़ल्ट आपके सामने यहाँ पर ये शो कर देगा कुछ इस तरीके से। और यहाँ पर एक और भी मज़ेदार फीचर है आपकी फ़ोटोज़ की एप्लीकेशन में। जैसे कि मैं यहाँ पर डबल टैप करता हूँ, क्रॉप का बटन के ऊपर जब आप लॉन्ग प्रेस करोगे तो आपको ये हिडन मेन्यू शो करता है आपकी फ़ोटोज़ की एप्लीकेशन में। यहाँ से आप कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट करके सिंपली आपको क्रॉप के बटन पे टैप करना है और सेम ही साइज़ में जो आप वॉलपेपर यूज़ करते हो उसमें ये क्रॉप कर देता है आपकी फ़ोटो को ऑटोमेटिकली। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल फीचर रहता है। अगर आपको एक फ़ोटो में से किसी भी एडिटिंग को कॉपी करना है तो सिंपली आपको थ्री डॉट्स के ऊपर टैप करो, कॉपी एडिट्स के ऊपर टैप करो, किसी और फ़ोटो में आप इसे पेस्ट कर सकते हो। इसके साथ आप मल्टीपल फ़ोटोज़ को भी यहाँ पर एडिट कर सकते हो सिंपली एक सिंगल क्लिक में। बस यहाँ पर आपको पेस्ट एडिट्स के ऊपर टैप कर देना है। ये सारी की सारी फ़ोटोज़ जो हैं वो यहाँ पर एक एक करके एडिट हो जाएंगी। वही सेम एडिटिंग फीचर्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे उस पर्टिकुलर फ़ोटो में। अब आप लाइव वॉलपेपर्स को भी सेट कर सकते हो। उसके लिए लाइव फ़ोटो को यहाँ पर शूट करो और यहाँ पर आपको शेयर के बटन पर टैप करना है और यहाँ पर यूज़ एज वॉलपेपर के ऊपर टैप करो और आप यहाँ पर गुड टू गो हो लाइव वॉलपेपर्स को यूज़ करने के लिए। इस एरो को आपने टैप करना है और यहाँ पर आप देख सकते हो आपको इसे एडजस्ट करना है थोड़ा सा और यहाँ पर आपके लिए मोशन जो है इस फ़ोटो का यहाँ पर अवेलेबल नहीं है तो यहाँ पर आपको कैंसिल करना है, किसी दूसरी फ़ोटो को आपने सेलेक्ट करना है, फिर से यूज़ एज वॉलपेपर करो और यहाँ पर आपको प्ले बटन देखने को मिल जाएगा और आपका ये जो वॉलपेपर है आपको कूल सी लाइव एनिमेशन भी प्रोवाइड करेगा, जिसके साथ आप लाइव वॉलपेपर्स को सेट कर सकते हो अपने आईफोन की लॉक स्क्रीन के ऊपर और अपने आईफोन की होम स्क्रीन के ऊपर। अगर आपको किसी एक पर्सन को होम स्क्रीन से ही कॉल लगानी है तो वो आप यहाँ से लगा सकते हो। मैसेज को सेंड करना है तो मैसेज को भी सेंड कर सकते हो। बस आपको इस विजिट को इनेबल करना है। कैसे, लॉन्ग प्रेस करो और प्लस के बटन पे टैप करके आपको यहाँ पर कॉन्टैक्ट को फाइंड आउट करना है। कॉन्टैक्ट में आपको किसी भी सिंगल कॉन्टैक्ट को ऐड करने के लिए यहाँ पर सिंगल टैप करो और यहाँ से आपको चेंज करने के ऑप्शन भी देखने को मिल जाती है।
कॉन्टैक्ट में आप कोई भी फेवरेट कॉन्टैक्ट को ऐड कर सकते हो जिसको आप डायरेक्टली यहाँ से ही कॉल लगा सकते हो। इन बटन्स को इनेबल करने के लिए यहाँ पर आपको सिंगल टैप करो और ये जो दो बटन्स हैं कॉल और मैसेज का, वो यहाँ से इनेबल हो जाता है। अगर आपको अपने म्यूज़िक को यहाँ से प्ले करना है होम स्क्रीन के ऊपर तो वो भी आप डायरेक्टली यहाँ से ही कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर प्ले बटन पर टैप करता हूँ, ये जो म्यूज़िक है वो यहाँ पर प्ले होना शुरू हो चुका है। अगर आप यहाँ से म्यूज़िक को ओपन करते हो, कोई भी म्यूज़िक आपने प्ले किया है तो आपको यहाँ पर स्टार का लोगो भी देखने को मिल जाएगा। अगर आप स्टार के लोगो के ऊपर सिंगल टैप करते हो, आपका ये जो म्यूज़िक है वो आपके फेवरेट्स में ऐड हो जाता है, जिसके साथ आपको इजी रहता है अपने फेवरेट्स में से अपने म्यूज़िक को प्ले करना। अगर आप यहाँ पर लॉक स्क्रीन के ऊपर ब्लरीनेस का इफेक्ट ऐड करना चाहते हो तो वो आप कैसे कर सकते हो। सिंपली आपको किसी भी फ़ोटो को सेट करना है सबसे पहले एज ए लॉक स्क्रीन वॉलपेपर। तो यहाँ पर आपको कस्टमाइज़ पर टैप करके यहाँ पर प्रेस करना है थ्री डॉट्स के ऊपर, एक्सटेंड वॉलपेपर के ऊपर आपको सिंगल टैप करना है। यह है नॉर्मल फ़ोटो। ब्लरीनेस को ऐड करने के लिए आपको इसे पिंच करना है नीचे की ओर और, यहाँ पर टॉप का जो पोर्शन है वो यहाँ पर ब्लरीनेस में कन्वर्ट हो जाता है। ये बहुत ही ज़्यादा कूल इफेक्ट लगता है। डन के ऊपर टैप करो और आप गुड टू गो हो इस नए लॉक स्क्रीन के फीचर को यूज़ करने के लिए। जैसे कि होम स्क्रीन के ऊपर आपको ब्लर देखने को मिलता है, उसी तरह से अब आप अपनी लॉक स्क्रीन के ऊपर भी इस ब्लरीनेस के इफेक्ट को यहाँ पर ऐड कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो जो आपने म्यूज़िक प्ले किया था उसका लोगो स्टार का यहाँ पर भी आपको शो करेगा। जैसे कि यहाँ पर आप सिंगल टैप करते हो तो यहाँ से भी आप फेवरेट्स में और अनफेवरेट्स में अपने म्यूज़िक को टैप कर सकते हो और ऐड कर सकते हो। तो ये कुछ हिडन फीचर्स हैं, ट्रिक्स एंड टिप्स इस लेटेस्ट अपडेट की, जो कि iPhone XR यूज़र्स के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाले हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो मिलते हैं गाइज अगली वीडियो में। So guys thanks for watching.